जैहिंदे श्टड़ी बसे रहे कि नए वीडियो में आप सभी गहारती स्वागत चलिए पकर नए तो चलिए को सब्सक्राइब कर लिजेगा वीडियो कर पसंद आता है तो वीडियो को लाइक और शेयर भी करते चलिएगा सब्सक्राइब करके बेल आइकन को बजाना मत भू बेंडियो की सरकार दवरा शुरू किया गया है घोशना की कि तह peng सरकार calm दवरा दियाएगा इस तरह की यिजना है और वी राजिए चैल हुई है तो उसका मैंने नाम यहां लिख दिया है उसका मैं स्टेट बताते जा रहा हूं और यह पैसे कितनी दिये जा रहे हैं उसको बारे में नोट डाउन करते चलिएगा तो फ़र्ष्ट में यह जारखंड की है बहन बेटी स्वलंबन योजना जारखंड सरकार दोरा गोशना की ग गया है जिसके तहद भी एक हजार रुपया परतीमा महिलाओं को देने की गोशना की गई है लक्स्मी भंडार योजना तीसरा है महतारी बंदन योजना महतारी बंदन योजना चाहति सठकार दोरा भी चलू किया कि इसके तहद भी एक हजार रुपिया दिया जाता है ये 36 गड़ महतारी बंदन योजना 36 गड़ लाडली बहन योजना या 36 गड़ के प्रोसी राजे मद्य परदेश मध्य परदेश द्वारा इसे चालू किया गिया है लाड़ली बहन योजना इसके तहट साड़े बारा सो रुपिया दिया जाता है महिलाओं को उसके बाद है महिला सम्मानी योजणा दिल्ली डिल्ली द्वरा चालू गया गया है इसके तहट 1,000 रुपिया महिलाओं को दिया जाता है उसके बाद है मुखे मंद्री माजी लड़की बहिनी योजना या महराश Tribla द्वारा A.M.H. यानि कि A.M.H. महराशciones सरकार द्वारा पंदरह सोर रूपिया देया ता है महिलाओं को प्रतीमा उसके बाद है इंद्रा गांधी प्यारी बहना सुख सम्मान निधी योजणा या हीमाचल प्रदेश सरकार दोरा योजणा चलू किया गया इसके तहद भी 1500 रुप्या यहां भी 1500 पनिराइं सो और महनासरकार द्वारा भी 1500 और मध्ध्य-प्रदेश द्वारा दिया था यह जुनायां जो है महिलाओं के लिए चलू की गई है जो सरकार में, सरकार द्वारा, राज्यों के सरकार द्वारा तो यह important प्रस यहां से बन सकते हैं next point है, पैंटेरा नाम का, यह पैंटेरा नाम का artificial intelligence advance AI चालू किया गया है, किस के लिए सिस्टम को launch किया गया है, तो जंगल में लगी हुए आग का, पता लगानी के लिए जो artificial intelligence easy पैंटेरा नाम का, इसे start किया गया है, किस tiger reserve में चलू किया गया है तो pench tiger reserve में, pench tiger reserve में चलू किया गया है, और pench tiger reserve कहा है? तो महरास्ट और मद्य पर्देश में पेंच टाइगर रिजर्ब इस्तित है और पेंच टाइगर रिजर्ब में ही डार्क स्काई यानि कि भारत का पहला डार्क स्काई पार्क स्टार्ट किया जाएगा यहाँ भारत का पहला dark sky park पेंस टाइगर रिजर में स्टार्ट किया जाएगा भारत कभी कुछ दिन पहले हम उने पढ़ा था भारत का सबसे बड़ा तेंदुव सफारी तेंदुव सफारी कहां स्टार्ट किया गया है तो बनेर घट्टा जयवी के उध्यान बनेर घट्टा बायलोजिकल पार्क में इससे स्टार्ट किया गया है बनेर घट्टा जयवी के उध्यान कहां है तो करनाटक में है या बनेर घट्टा जयवी के उध् नेच्ट पॉinsp नव मिज़ता है स्पडिकस का पारऊंज करने की योजना बन रही हैben कब तक योजना है इसे तो ऑसके तहट चंद्रियान सूर जाएगा चांद पर जाएगा, चांद से मिट्टी और चटानों के नमूने को लेकर वापस आने की योजना है, अभी कुछ दिन पहले हम लोगो पढ़ा था, चांद पर से मिट्टी लाने वाला सबसे पहराद देश को बढ़ा था, चाइना बना था, किस मिसन के तहत में, जो चांग E6 मिसन के तहत में, और इसे जो चंद्रियान 4 इसके तहत, दो हिस्सों में इसे लॉंच किया जाएगा, दो इसका चरन होगा, अंत्रिक्स में दोनों हिस्सों को जोड़कर फिर चांद पर इसे लॉंच किया जाएगा, उतारा जाएगा, और इस सिरों दुवारा ही, भारत का पहला अंत्रिक्स इस्टेशन भी कब तक योजणा बनी है अंत्रिक्स इस्टाइब करने के 2025 इसको हम लोगों ने पहले वीडियो में पढ़ा है और जो अंत्रिक्स इस्टेशन इस्टाट की बनाया जाएगा नाम रखा जाएगा भारत अंत्रिक्स इस्टेशन और इस रोगारा इंसान को चांद पर भेजना का भी लक्ष है कब तक कलग्ष है दुनिया को सबसे पहले बताया था कि चांद पर पानी इस्तित हैं चंद्रियान टू को लॉंच किया गया था और लेंड कब किया था चंद्रियान थ्री चांद पर चांद के जो अंधिरे भाग है दक्षनीद भाग है वहां लेंड कब किया था तो दक 23 अगस्त तो है तेश को इसलिए हम लोग 23 अगस्त को अंत्रिक्स दिवस मनाते हैं हम लोग 23 अगस्त को राष्ट्री अंत्रिक्स दिवस मनाते हैं 23 अगस्त को और जहां लेंड किया था चंद्रियान थ्री जहां लेंड किया था जहां उत् स्थान का नाम सीव सक्ति रखा गया है सीव सक्ति उस अस्थान का नाम क्या रखा गया है तो सीव सक्ति यहां मैं लिखना भूल गया था परंतु मैं लिख दूगा यहां पे स्क्रीन पे एडिट के समय में सीव सक्ति रखा गया था रोबर का नाम क्या था रोबर का नाम था लेंडर का नाम था बिक्रम और चंद्रियान थ्री के प्रोजेक डिरेक्टर का नाम था पी बीर मुथुवेल चलिए क्रिकेट के सन्यास, क्रिकेट से सन्यास अभी इस साल लिये हैं कौन-कौन से अभी T20 World Cup के बाद भारतिया खिलाडी, तीन खिलाडीयों ने सन्यास लिया है उन्हें से भारतिया कप्तान रोहित सर्मा, दूसरे नंबर बिराट कोहली और रविंद्र जडेजा ये तीनों ने T20 World Cup से सन्यास ले लिया, तीनों ने और अस्ट्रेलिया क्रिकेटर डेविड वार्नर और न्यूजिलेंड के क्रिकेटर ट्रेंट बोल्ड भी इंटरनेशनल क्रिकेट से सन्यास ले लिया है तो भारतिय जो मैंने नाम बताया, रोहित सर्मा, बिराट कोहली रविंद्र जडेजा इनोंने T20 क्रिकेटर से सन्यास लिया है और डेविड वार्नर इंटरनेशनल क्रिकेटर सभी फोर्मेटों से इनोंने सन्यास लिया है इंपोर्डेंट फैक्ट सा चलिए नेक्स्ट पॉइंट देखते हैं, नेक्स्ट पॉइंट है बेंकाया नाइडू, लाइफ इन सर्विस, ये एक बुक का नाम है तो किसके दोरा लिखा गिया है, तो एस नागेश कुमार दोरा लिखा गिया है, किनके जीवन पर अधारित है, तो पूर्ब उप राष्ट पती बेंकाया नाइडू के जीवन पर अधारित ये पूस्तक है, और इसका बिमोचन या फिर इसके रिलीज किया है, प्रधान मंत मती थे 2022 तक इनको पद्विभूशन इसी वर्च 24 में इने पद्विभूशन से भी सम्मानित किया गया है चलते हैं नेक्सट पॉइंट है अमरनाथ गूफा की यात्रा है इसे स्टार्ट कर दिया गया है 29 जुन से यह 15 अगस तक चलेगी 29 जुन से 15 अगस तक अमरनाथ यात्र गूफा किस भगवान सीव को समर्पित है तो यहां पर जो अमरनाथ गूफा है इसके प्रस्ण बना था कब इसी में आया हुआ था तो कौन सा प्रस्ण था कमेंट से ने बताईएगा कब उत्तर से संबंदीत है वीडियो पसंद आ रहा है तो वीडियो को लाइक भी करते च जलते हैं नेक्स्ट पॉइंट है धर्म पूरा स्री निवास धर्म पूरी स्री निवास धर्म पूरी स्री निवास तेलंगाना के बिधान परिशत के प्रत्थम विपक्स के नेता थे 2014-2015 टक ये विपक्ष के नेताँ थे विधान सबा कि बात नहीं कर रहा हूँ मैं तेलंगणा खेस्ट के विपक्ष के नेता थे पहले विपक्ष के नेता थे धर्म पूरी श्दीट ओपे सुरा इनका निधन उनटीज जुन 24 में हो गया है 29 जून 24 में हो गया है पहले हैं तिलंगना के विधान परिशन पहले इसलिए इंपोर्टेंड यह बन सकता है यहां से प्रस्ण बन सकते हैं प्रतिपक्ष के नेता थे तिलंगना के इसलिए यहां से प्रस्ण बन सकते हैं तो आज के लिए इतना ही मिलते हैं फी